मेरी ये वीडियो देखने वाले मेरे तमाम साथियों को मेरा सलाम मेल आ रही हूँ आपके लिए मुन्फरिद वीडियो जी हाँ कुछ हटके जिसमें आपको प्लांट्स के बीच पोने से लेकर फर आने तक मुकमर इनफॉर्मेशन दी जाएगी आप सोच रहे होंगे कि इसमें नया क्या है ऐसी वीडियो तो बहुत हैं अरे ठेरें आपको इसमें ये भी बताया जाएगा कि आपके पोदे आपके प्लांट्स बेमार पर जाएं तो उन्हीं कौन सी दवा की जरूरत होगी पेर पोदे भी तो जानदार हैं वो भी तो बेमार पर सकते हैं बाहर की जरसीम उन पर भी तो हमला आवर होते हैं पोदे हस्तास भी होते हैं नाराज भी हो जाते हैं और हमें उनको मनाना भी परता है बाद आखाद वो जखनी भी हो जाते हैं और उनकी बैंडिट भी करना परती है और इसके अलावा अगर दुश्मनों का हमला हो जाए तो उसको रोखना भी हमारा ही काम है मैं चुके एक होमियोपेटिक डॉक्टर हूँ इसलिए मैंने सोचा जब इंसानों को होमियोपेटिक डवाओं से फायदा होता है तो पौदे भी तो चांदान हैं क्यों ना इन पर भी इन डवाओं की आजमाईट की जाए लेहाज़ा काफी तजर्बे और काम्यावी के बाद अब आप से शेयर करने जा रही हूँ यूँ तो बजार में प्लांट के लिए केमिकल्स भरे पड़े हैं लेकिन प्लांट पर इनकी इस्थेमाल के नतीजे में हमें नई नई बेमारियों का सामना करना पड़ता है को और अपनी फैमिली को सहत मन जिंदगी दे सकें क्या आपके प्लांट पर स्थे और कैटर पिलर्व ने हामला कर दिया है क्या कीरा मगोड़े आपके प्लांट के दुश्मन है क्या आपकी खास अच्छी क्वालिटी की नहीं है क्या आपके सीर्थ की जर्मिनेशन नहीं हो रही है क्या आपके प्लांट शौक में है क्या प्लांट बहुत कमजोर है मुझा रहे है क्या पत्तों का रंग चेंज हो रहा है क्या फलों और फुलों की ग्रोथ सही नहीं है क्या फूल ज़र जाते हैं फुरूट नहीं आता, क्या आपकी cuttings की निव ग्रोथ नहीं हो रही है, क्या आपके प्लांट पर फंगस लगया है, क्या आपके प्लांट खराब मुसम के असकी वज़ा से बेमार पड़ रहे है, अपने प्लांट की और भी ऐसी बहुत सी बेमार दूस्ते चुपकारी के कि गजाओती, आपके वद्वकारी के लोग कराई तंद्कन पड़ घानएपस लेवावदर्म मुसम के लिवूस.